नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Money Matters में। और आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि जो pm kisan yojana में जो ekyc का अपडेट आया है उसमें बहुत सारे लोगों को बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। तो आज हम इसी बारे में डिस्कस करेंगे, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा, जिससे आने वाले सारे नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए जैसे ही हमारी वीडियो यहाँ पर आए। अब उसमें आपको पता ही है जो योजना है उसमें छः हज़ार रुपये साल आपको जो है वो मिलता है और उससे बहुत कुछ तो नहीं होता लेकिन फिर भी बहुत कुछ हो जाता है। तो उसमें एक अपडेट है कि ekyc जो है वो अनिवार्य कर दी गई है, मैंडेटरी कर दी गई है। अब वेबसाइट के अनुसार आप ऑनलाइन कर सकते हैं। अगर आपका आधार कार्ड से आपका मोबाइल फ़ोन लिंक्ड है तो आप आसानी के साथ वहाँ पर कर सकते हैं। लेकिन प्रॉब्लम आ रही है उसमें कि कई ऐसे मित्र हैं जिन्होंने ऑनलाइन अपना वहाँ पर ekyc करी, लेकिन ekyc करने के बावजूद उनको दोबारा से ekyc दिखा रहा है। तो कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि अभी जो वेबसाइट है वो सुचारू रूप से नहीं चल रही है, सही रूप से नहीं चल रही है। अगर आप ऑफिशियल से ही बात कर रहे हैं तो वहाँ पर कोई आ, सही जवाब आपको देखने को नहीं मिल रहा है। तो ऑनलाइन आप कैसे करोगे उसकी प्रोसेस मैं आपको समझा देता हूँ। और दूसरा ऑप्शन ये है कि आप नियरेस्ट जो CSC सेंटर है उस पर जाके भी आप अपना अपडेट कर सकते हो। अब मेरी राय क्या है, मेरी राय तो ये है कि अगर आपसे खुद से नहीं हो पा रहा है तो आप CSC सेंटर नियरेस्ट जो है उसके पास जाओ और वहाँ से करा लो। वो दस बीस रुपये आपसे लेंगे और आपका काम जो है वो ठीक ठाक कर देंगे। तो किस तरह से होगा ऑनलाइन, आइए जानते हैं इस वीडियो में। और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, अगेन कह रहा हूँ आपसे, और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। चलिए लैपटॉप पे चलते हैं। तो अगर आपको ऑनलाइन करनी है तो आपको जाना है P M Kisan dot G O V dot in पर, और यहाँ पर देख रहे हैं आप कि एक पूरा का पूरा एक ऑप्शन यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ पर ये आपसे कहा जा रहा है कि अगर आपका आधार आपके मोबाइल से रजिस्टर्ड है यानी कि लिंक्ड है तो आप ओटीपी के द्वारा कर सकते हैं, नहीं तो आप बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन करा सकते हैं नियरेस्ट CSC सेंटर पर जाके। और यहाँ पर दो नंबर्स आपको दिए गए हैं, अगर आपको कोई दिक्कत आ रही है तो आप इन नंबर्स पे जाकर बात भी कर सकते हैं। अभी प्रॉब्लम ये आ रही है कि नंबर्स पे जब मैंने भी कॉल किया तो ये नंबर उठे नहीं थे और मतलब बिज़ी जा रहे थे या उठे नहीं थे, दोनों केस में मेरे साथ ऐसा ही हुआ। आप भी ट्राई करते रहिए अगर आपको कहीं दिक्कत आ रही है तो। अब यहाँ पर ऑप्शन जो आ रहा है फार्मर्स कॉर्नर पे, यहाँ पर ekyc पे आपने क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अपना आधार कार्ड और कैप्चा जो है यहाँ पर डाल देना है और फिर सर्च करना है। सिंपल सा प्रोसेस है। ये प्रोसेस करने के बाद आपके मोबाइल का जो है एक ओटीपी आपको जनरेट होगा, वो आपको डालना होगा और डालने के बाद आपका जो KYC का जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं वो आपको यहाँ पर अपलोड करने होंगे। लेकिन जैसे मैंने शुरू में कहा कि इसमें ये प्रॉब्लम ये आ रही है इस समय कि KYC करने के बावजूद भी दोबारा दोबारा KYC वो मांग रहा है। तो मेरी आपको राय ये रहेगी कि आप नियरेस्ट CSC centre पर जाकर वहाँ से करा लें तो आपको ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, साथ साथ अपनी तरफ से गलती नहीं होगी आपसे, क्योंकि जो CSC centres होते हैं उनके पास एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी होती हैं। तो आप एक बार जाके CSC centre पर करा लें तो आपके लिए ज़्यादा बेटर है। बायोमेट्रिक करा लें, कोई प्रॉब्लम उसमें आपको नहीं होगी। तो यही इन्फॉर्मेशन आज की इस वीडियो में मेरे को आपको देनी थी। उम्मीद करता हूँ आपको इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी और एक डाउट क्लियर हो गया होगा जो videos में बताया जा रहा है कि ऑनलाइन कर लो, ऑनलाइन कर लो। ऑनलाइन कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन करंट सिचुएशन में जैसे कि प्रॉब्लम्स आ रही हैं सर्वर में, तो आप CSC centre पर जाके कर लें तो ज़्यादा बेटर आपके लिए रहेगा। बहुत बहुत धन्यवाद। इस तरह मेरे साथ बने रहिएगा, देखते रहिएगा।